अस्सलाम वालेकुम तलहा की यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज जो रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं वो है बहुत ही ज़बरदस्त असली desi ghee हम तैयार करेंगे, वो भी malai और Gehon ke Aaty Se। तो चलिए मेरे साथ रेसिपी की तरफ चलते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो desi ghee मैं आपको बनाना सिखा रहा हूँ, वैसे तो मैंने आपको एक और desi ghee बनाना सिखाया है जो कि मैंने आपको मक्खन के बाद desi ghee बनाना सिखाया था। अगर आपने उसकी रेसिपी नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं ऊपर देता हूँ, आप उसको ज़रूर देखिएगा। वीडियो के एंड में भी जो है वो आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा। लेकिन आज जो मैं आपको desi ghee निकालना सिखा रहा हूँ, जो कि खालिस दूध की malai से बनाना सिखा रहा हूँ, वो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इंस्टेंट और क्विकली तैयार हो जाता है आपका desi ghee. उसके लिए मैं आपको एक टिप एंड ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आपका बहुत ही जल्दी बहुत ज़बरदस्त सी malai से desi ghee निकल आएगा। तो यहाँ पर जो है वो मेरे पास तकरीबन एक महीने की malai जो है वो मैंने फ्रीज़र में जमा करता गया था, थोड़ी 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 करके जो है वो इस malai को मैंने जमा किया और वो इतना तकरीबन अब मेरे पास ये malai जमा हो गई। और मैंने इसको फ्रीज़र से तकरीबन जो है वो दो घंटे पहले निकाल लिया था, तो इस तरीके से अभी थोड़ी ढीली पड़ गई है malai. अब यहाँ पर जो है वो मैंने एक बर्तन ले लिया, आप कोई भी नॉन स्टिक भी ले सकते हो, स्टील भी ले सकते हो। इसमें मैंने बिल्कुल लो फ्लेम नीचे जला ली है। अब उसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ ये सारी malai शामिल कर रहा हूँ। तो जी अब आप ये देख सकते हैं कि मैंने जो है वो अपनी सारी malai को इस बर्तन के अंदर अपने ट्रांसफ़र कर दिया है। और ये जो तरीका है इसके अंदर आपको पहले मक्खन नहीं बनेगा, डायरेक्ट इससे desi ghee बनेगा। जो पहले इससे पहले मैंने आपको तरीका बताया था desi ghee बनाने का, उसके अंदर पहले हमारा मक्खन तैयार होता है बिल्कुल malai से, और उसके बाद जो है वो उसी मक्खन को इस्तेमाल करते हैं हम desi ghee बनाते हैं। तो यहाँ पर जो है वो थोड़ी सी ये अच्छा, आँच का आपने बहुत ख्याल रखना है कि बहुत ही आपने स्लो फ्लेम रखनी है और पूरी स्लो फ्लेम पे ही जो है वो आपकी ये ghee तैयार होगा। अगर आप तेज़ कर देंगे तो बहुत जल्दी आपकी malai जल जाएगी और आपकी जो ghee बनेगा उसमें एक कड़वाहट और अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो बहुत ही स्लो फ्लेम रखना और पूरे आपका जो ghee तैयार होगा वो स्लो फ्लेम पे ही तैयार होगा, लेकिन बहुत ही जल्दी और इंस्टेंट इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। इससे बहुत ही क्विक तरीके से आपका जो malai है उससे desi ghee निकल कर आ जाएगा। तो ये अब मैं थोड़ी देर जो है वो उसको कुक होने देता हूँ, इतना कि ये malai सारी मेरी मेल्ट हो जाए। ये जितने भी अगर इसके थोड़े पीसेस हैं ये सारे पीसेस इसके मेल्ट हो जाएँ। जब इसमें थोड़ा सा हल्का सा एक बॉयल आता है इस malai के अंदर, फिर मैं आपको बताता हूँ। अच्छा जी, अब आप ये देख सकते हैं कि जैसी आपकी malai में इस तरीके से ये बबल्स आने लगे और एक इसको बॉयल आ जाए, ये देखिए, ये आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो है वो उसको malai को हमारी एक बहुत अच्छे से बॉयल आ रहा है। अब इस स्टेज पे हमने क्या करना है, यहाँ पर मेरे पास जो है वो है ये Gehon ka Aata है, ये छना हुआ Gehon ka Aata रखा हुआ है। इस Gehon ke Aaty में से जो है वो मैं दो टेबलस्पून Gehon ka Aata, बिल्कुल स्लाइटली लेवल्ड Gehon ka Aata ये शामिल कर दूंगा इसके अंदर, जो कि Wheat Flour है। ये देखें, इस तरीके से एक चम्मच और ये दो चम्मच, ये दो चम्मच लेवल्ड मैं इसमें Gehon ka Aata ये शामिल कर रहा हूँ। और ये शामिल करने के बाद मैं इसको अच्छे से जो है वो मिक्स कर लूँगा अपनी पूरी malai में, ताकि जो है वो ये Gehon ka Aata बिल्कुल भी इसके लम्स ना बने और बहुत ही अच्छी तरीके से इस malai के अंदर जो है वो ये Gehon ka Aata इनकॉर्पोरेट हो जाए। और इसको अच्छे से हमने स्लो हीट पे चलाते चलाते रहना है।
और आप थोड़ी देर में देखेंगे कि गेहूं का आटा इसके अंदर अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है और जैसे ही बहुत अच्छे से इसके अंदर मिक्स होगा आपका घी निकलना शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, जब आप इसके अंदर गेहूं का आटा शामिल करें तो एक इस तरीके का आप विस्क ले लें और इसको अच्छे से आप जो है वो इसके अंदर चला लें ताकि कोई भी लम्स जो है वो इसके ना रहें गेहूं के आटे के, और बहुत अच्छे से पूरी malai के अंदर इनकॉर्पोरेट हो जाए। ठीक है, इस तरीके से तेज़ी तेज़ी से आप चलाएँ। जैसे ही आटा आपका जो है ना वो उस malai के अंदर मिक्स होगा, यही एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप एंड ट्रिक थी कि गेहूं के आटे से जो है वो बहुत ही जल्दी आपका इस malai के अंदर से घी निकल कर के आ जाता है। तो आप इसको तेज़ी से चलाएँ ताकि जो है वो कोई भी लम्स ना रहे और पूरा आपका गेहूं का आटा इसके अंदर मिक्स हो जाए। अब आप ये देख सकते हैं कि थोड़ी सी ही देर हुई है और आपको ऊपर जो है वो घी निकलता हुआ नज़र आ रहा होगा। Malai ने अपना घी छोड़ना शुरू कर दिया। बिल्कुल पाँच से सात मिनट हुए होंगे आटा डाले हुए और थोड़ा सा मैंने इसको चम्मच चलाया और अभी थोड़ी बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने इसको छोड़ा हुआ है। और आप ये देखेंगे घी जो है वो आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा कि ये देखें ये सारा जो है वो malai ने अपना घी छोड़ना शुरू कर दिया। साइड पे आपको ये शाइन नज़र आ रही होगी, ये सारा जो है वो malai के अंदर से घी निकल रहा है। बस इसी तरीके से अब हम इसको स्लो फ्लेम पे रखेंगे क्योंकि जो है वो हमने बहुत ज़्यादा इसको जलाना नहीं है और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में स्टर करते रहेंगे, चलाते रहेंगे ताकि जो है वो और जल्दी, आप ये देखें कि माशाल्लाह कितनी तेज़ी से हमारा जो है वो इसमें से malai में से घी एक्सट्रैक्ट हो रहा है और ये निकल रहा है। आप ये देखें कि फटाफट बहुत ही कम देर हुई होगी, तकरीबन पाँच से सात मिनट, वरना इसी malai को अगर आप सिंपल तरीके से चढ़ाते हैं तो बहुत टाइम लेता है ये अपना घी रिलीज़ करने में। और अब ये जो गेहूं का आटा हमने शामिल किया था जिसकी वजह से बहुत ही जल्दी और फटाफट हमारा जो है वो घी इसमें से बाहर आना शुरू हो गया है। तो बस अब इसी तरीके से हम इसको कुक करते रहेंगे और इतना कुक करेंगे कि ये जो है वो हमारी malai एंड में बिल्कुल खुरचन बच जाए और जब खुरचन बनेगी उसको भी हम ब्राउन करेंगे और उसके बाद हमारा desi ghee बन के ज़बरदस्त सा बिल्कुल तैयार होगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ। अब हमने इतना इंतज़ार करना है कि सारा घी इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट हो जाए। अच्छा जी, अब आप ये देख सकते हैं कि माशाल्लाह कितनी तेज़ी से जो है वो हमारा घी इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट होने लग गया। और ये आप देखें कि जो है वो ये अब इस तरीके से ये खुरचन जो है ना ये नीचे, ये जब तक ब्राउन नहीं हो जाएगी ना बिल्कुल तब तक हमने जो है वो उसमें से घी निकालते रहना है। और अब हम इसको चलाते रहें ताकि जो है वो नीचे हमारा घी जो है वो जले नहीं। अब मैंने इसकी आँच जो है वो कर दी है, मीडियम फ्लेम कर दी है। और ये आप देखें कि ये जो जितना भी झाग आ रहा है ना ऊपर, ये सारा जो है वो हमारा desi ghee निकल के आ रहा है इस malai में से। तो बस अब हमने इसको कंटिन्यूसली चलाते रहना। अच्छा जी, इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये तीन लौंगे हैं। ये तीन लौंग मैं इसके अंदर शामिल कर दूंगा अपने घी के अंदर। इससे जो है वो बहुत ही खुशबूदार आपका घी बनता है और वो जो एक पर्टिकुलर desi ghee की स्मेल जो अक्सर लोगों को नहीं पसंद होती वो भी बिल्कुल नहीं आएगी आपकी। और साथ ही में मैं इसमें पिंच जो है वो हल्दी पाउडर शामिल कर दूंगा। इससे बहुत ही खूबसूरत और पीले कलर का आपका जो है वो desi ghee तैयार होगा। बहुत ज़्यादा नहीं शामिल करना, बिल्कुल पिंच आपने इसके अंदर शामिल करना है। और ये देखें मैं इसको मिक्स कर लूँगा। आप ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त desi ghee तैयार हो चुका है। और ये जितनी भी खुरचन थी जो मैंने आपको बताया था कि लाल हो जाएगी, बहुत अच्छे से लाल हो चुकी है। अब इससे ज़्यादा मुझे नहीं पकाना, आप चाहो तो इस खुरचन से बहुत ही ज़बरदस्त सी मिठाई भी बनती है। और ये सारी जितनी भी खुरचन है लाल हो चुकी है। लौंगे इसमें आज डाल दी थी मैंने, बहुत ही अच्छा सा लौंगों का फ्लेवर आ चुका है इसके अंदर। बहुत ज़बरदस्त इसकी स्मेल और खुशबू आ रही है। बस अब इस पॉइंट पे जो है हम अपने, और आप कलर भी देख सकते हैं कि हल्दी डालने की वजह से कितना ज़बरदस्त सा पीला, एक लाइट पीला कलर आया है इसके अंदर आपके desi ghee में। बस अब हम इसको छानते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ। अब आप ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ मैं अपने desi ghee को छान रहा हूँ।
ये देखें जिस खुरचन की मैं आपसे बात कर रहा था बिल्कुल लाल हो चुकी है ज़बरदस्त सी, और इसको भी जो है वो हम दबा दबा के, इसमें से भी बहुत सारा घी निकलता है, तो अच्छे से इसको दबा दबा के आपने जो है वो इसमें से भी सारा घी एक्सट्रैक्ट कर लेना है। और आप ये देखें नीचे माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त और पीला घी आपका निकल के तैयार है। ठीक है जी, इसी तरीके से मैं इसको दोबारा से एक मरतबा बहुत अच्छे से दबाऊंगा चम्मच की मदद से, और मैं इसमें से सारा घी एक्सट्रैक्ट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए जनाब माशाल्लाह से मैंने जो है वो इस desi ghee को तकरीबन एक से दो मरतबा जो है वो छान लिया था, और आप ये देखिए कि माशाल्लाह कितने खूबसूरत से कलर का और ये कितना ज़बरदस्त सा हमारा घर का desi ghee बिल्कुल तैयार है। और आप ये देखें कि कि बहुत ही प्योर है। अगर आप मार्केट से इस इतनी क्वांटिटी में अपना जो है वो desi ghee ख़रीदते हैं तो बहुत ही महंगा मिलता है। और ये जितना भी आप इसको अच्छी तरीके से दो से तीन मरतबा छान लें तो जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं और जितना भी वो छोटा छोटा बारीक कचरा है वो बिल्कुल अच्छे से छन जाएगा। अब ये जो है वो हमारा desi ghee बिल्कुल तैयार है। आप इसको जो है वो इसी तरीके से कटोरी में भर के, डब्बे में भर के स्टोर कर सकते हैं, या आपका बहुत ही सालों साल तक चलता रहता है। एक सर्दी में बनाएं, अगले सर्दी तक आप इस desi ghee को एंजॉय करते रहें। बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू होती है। आप इसको पराठों में लगाएं, अपने किसी भी मीठे में इसको शामिल करें, बहुत ही मज़ेदार से फ्लेवर का होता है। तो लीजिए जनाब, बहुत ही ज़बरदस्त हमारा desi ghee बिल्कुल तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा। इंशाअल्लाह फिर लौट कर आऊँगा इसी तरीके की बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए तलहा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।